आप देख सकते हैं ऊपर वाले पत्ते और नीचे वाले पत्ते, क्योंकि सबसे ज़्यादा खाद का असर नीचे वाली टहनी पर ही होता है, क्योंकि जड़ से जब खाद जाती है तो जो करीब में पत्ता होगा, जो करीब में पत्ते होंगे, टहनियाँ होंगी, सबसे ज़्यादा खाद का असर उन्हीं के ऊपर होगा। क्या आपको मालूम है आप मिट्टी में दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं? दूध में क्या है, मिनरल्स मौजूद हैं, बहुत सारा calcium और बहुत सारे Proteins हैं। दूध को एक ज़माने में मुकम्मल डाइट समझा जाता था, लेकिन मिट्टी में दूध का इस्तेमाल करने से पहले यह बता दूं कि दूध खालिस होना चाहिए और ये ज़मीन और मिट्टी हमसे महंगी चीज़ों की डिमांड नहीं करती। दूध इंसानों के पीने के लिए, और मिट्टी हमसे सिर्फ और सिर्फ वेस्ट मांगती है, कचरा मांगती है। सब्जियों के छिलके हों, फलों के छिलके हों, गली सड़ी कंपोस्ट हो, सिर्फ यही पौधों के लिए काफ़ी होता है। और इसके बदले में वो हमें बहुत महंगा महंगा फल भी देते हैं और बदले में हम उनको क्या देते हैं, कुछ भी नहीं। तो आज बात करने वाला हूँ दूध आप कैसे मिट्टी में डाल सकते हैं और कितना डालना चाहिए। आज के ज़माने में दूध कौन सा सस्ता है और मिट्टी के अंदर दूध डालने की ज़रूरत भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर आपने वेस्ट डालना है। जो हम घरों में देसी घी जब बनाते हैं, जब मलाई बहुत सारी इकट्ठी हो जाती है, उसको ग्राइंडर में हम जब डालते हैं तो ग्राइंड करने के बाद बहुत सारी जाग ऊपर आ जाती है जो कि हम उतार लेते हैं, जिसको मक्खन कहा जाता है। और नीचे बैठ जाता है पानी, जिसको हम कच्ची लस्सी कहते हैं, उसको चाटी की लस्सी भी बोला जाता है। हल्के हल्के फीके रंग का, धुंधले रंग का पानी होता है, उसको हम मिट्टी में भी डाल सकते हैं। वैसे तो वो पीने के काम भी आता है, लेकिन अक्सर उसको गिरा दिया जाता है, वेस्ट कर दिया जाता है। तो क्यों ना हम उसको अपनी मिट्टी में इस्तेमाल कर लें। तो मैंने भी मिट्टी के अंदर इस्तेमाल किया, उसका तकरीबन अब 6 से 7 दिन हो चुके हैं। तो मिट्टी में इस्तेमाल करने की वजह से क्या हुआ, अब ये देखिए, गौर से ज़रा बात को समझिएगा। ये वाइट वाइट सा जाला आपको दिख रहा है, ये माइकोराइजा फंगस है। माइकोराइजा फंगस वो होता है जो थ्रेड्स की तरह बनता है, दागों की सूरत में अपनी ग्रोथ और कॉलोनी को बनाता है। देखते ही देखते ये बहुत सारे धागे बड़े होने लगते हैं, लंबे लंबे से होने लगते हैं और पूरे सरफेस के ऊपर ही फैल जाते हैं। इसकी वजह से कोई नुकसान तो नहीं होता, लेकिन जब बहुत ज़्यादा इनकी तादाद बढ़ जाए तो मिट्टी हमें देखने पर नज़र नहीं आती, तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, ऊपर वाली सतह कॉम्पैक्ट हो सकती है। ये अच्छा फंगस तो है, लेकिन इसके साथ बुरा फंगस भी एक्टिव हो जाएगा। जब इनकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, पानी लगने की वजह से, धूप और हवा लगने की वजह से दूसरे फंगस भी एक्टिव हो जाएंगे। हो सकता है कि वो ब्लैक मोल्ड में बदल जाए, हो सकता है कि वो ग्रे कलर में भी बदल जाए। तो अगर आप भी वो कच्ची लस्सी का इस्तेमाल या दूध का इस्तेमाल मिट्टी में करना चाहते हैं, अगर दूध ख़राब हो चुका है लेकिन वो खालिस होना चाहिए, अगर वो ख़राब हो गया तो उसको आप थोड़ा थोड़ा मिट्टी में अपने गमलों में डाल सकते हैं। उसकी वजह से Proteins मिलते हैं। Proteins की ज़रूरत पौधे को बहुत कम होती है। Proteins का इस्तेमाल हम ज़्यादातर फोलियर स्प्रे के रूप में करते हैं। पौधों के पत्तों के ऊपर स्प्रे करने के लिए Proteins का इस्तेमाल किया जाता है, ताकि पौधे के ऊपर जो फूल लगे हैं वो गिरे नहीं और उनके अंदर से जल्दी फल भी बन जाए और वो हेल्दी भी रहे। तो Proteins का इस्तेमाल किया जाता है फोलियर स्प्रे के रूप में।
लेकिन हमने मिट्टी के अंदर ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि हमें फोलियर स्प्रे ऐसा नहीं करना जो कि डिकम्पोज ना हो, उसका फ़ायदा होने की बजाय नुकसान हो जाए। इसलिए हम मिट्टी में डालेंगे और जैसे जैसे ये मिट्टी के साथ रहेगा, पानी लगता रहेगा, धूप लगती रहेगी, ये डिकम्पोज होता रहेगा। लेकिन इसकी गोडी भी आपने बराबर करते रहना है। हर 3 से 4 दिन के बाद मिट्टी की गोडी करना है। बहुत ज़्यादा दूध का इस्तेमाल नहीं करना मिट्टी में। ख़राब दूध अगर फेंकने वाला हो या फिर कच्ची लस्सी जो फेंकने वाली हो, उसका थोड़ा थोड़ा सा इस्तेमाल आप गमले में कर सकते हैं। अगर 12 इंच का गमला है तो उसके अंदर आप आधा कप वो वाला दूध जो ख़राब है वो डाल सकते हैं। अगर ज़मीन में पौधा लगाया हुआ है तो फिर 5 लीटर भी आप डालना चाहें तो डाल सकेंगे, क्योंकि ज़मीन के अंदर पौधों के ऊपर बुरा असर बहुत कम होता है। वो ज़मीन उस चीज़ की हीट को ख़त्म कर देती है। उस वजह से अगर ओवर यूज़ भी हो जाए तो पौधे के ऊपर जल्दी कोई बुरा असर नहीं होता। लेकिन गमलों के अंदर छोटी सी स्पेस होती है, इसलिए हमें बहुत थोड़ा थोड़ा सा इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ख़राब लस्सी या दूध का इस्तेमाल आपने कर लिया, लेकिन याद रखिएगा उसके अंदर नमक या फिर चीनी नहीं होनी चाहिए। शुगर थोड़ी सी होगी तो पौधे को कोई नुकसान तो नहीं होगा, क्योंकि शुगर पौधे की ज़रूरत है। वो पौधे के पत्ते खुद ब खुद ही बना लेते हैं। जब धूप पत्तों के ऊपर आती है तो शुगर भी बनती है, ग्लूकोज भी बनता है। तो अगर मिट्टी में थोड़ी सी चीनी डल भी जाए तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन नमक नहीं होना चाहिए। सोडियम क्लोराइड के ज़्यादा होने की वजह से आपके पौधे की जड़ें मुरझा जाएंगी। लेकिन दूध जब डिकम्पोज हो जाएगा, बहुत सारे Proteins इसके अंदर मौजूद होंगे, बहुत सारे बैक्टीरिया इसके अंदर मौजूद होते हैं, जो कि मिट्टी के अंदर शामिल होने की वजह से इनकी तादाद और भी बढ़ जाएगी। तो फिर वो खाद बना बना कर डिकम्पोज कर करके मिट्टी में जल्दी शामिल करते जाएंगे, तो वो खाद मिलेगी पौधों की जड़ों में। ये सफ़ेद रंग का फंगस बहुत काम की चीज़ है मिट्टी के लिए। ये अच्छा है, इसलिए हम इसको ज़ाया नहीं करना चाहते। बस ज़्यादा जाला बनने की वजह से मिट्टी ऊपर से सख्त हो जाती है, एरेशन कम हो जाता है। इसलिए आपने हर 4 से 5 दिन के बाद मिट्टी की गोडी कर देनी है, ताकि ये फंगस मिट्टी के नीचे तक चला जाए, सरफेस के ऊपर ही बैठा ना रहे। आप नोट करेंगे जब ऐसी चीज़ें ऑर्गेनिक मैटर आप मिट्टी में इस्तेमाल करेंगे तो आने वाले टाइम में आपकी ये वाली मिट्टी सॉफ्ट होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे beneficial bacteria और फंगस पैदा होगा। ऑर्गेनिक खेती इसी को कहते हैं। कोई स्पेशल चीज़, कोई महंगी चीज़ ऑर्गेनिक में नहीं डाली जाती। सिर्फ और सिर्फ कचरा और वेस्ट, वो भी सब्जियों का, इसमें गोश्त नहीं डाला जाता। मिट्टी के अंदर आप जानवरों का खून भी डाल सकते हैं, वो नाइट्रोजन का बहुत अच्छा सोर्स है। उसकी वजह से पौधे के पत्ते नए नए आते हैं, पौधे के पत्ते ग्रीन होते हैं। जिन पौधों के पत्ते पीले हो जाते हैं, गिर जाते हैं, उनके अंदर ब्लड मील का इस्तेमाल भी बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन क्या ज़रूरत है मिट्टी में इतनी महंगी महंगी चीज़ें डालने की? मिट्टी को सिर्फ और सिर्फ कचरा ही चाहिए। वो कचरा जो सब्जियों में से निकलता है वो मिट्टी के लिए सोने का काम करता है। समझ लीजिए जैसे जैसे हम ऑर्गेनिक मैटर मिट्टी में डालते हैं, पौधे के लिए दावत होती है। वो पौधे की मिट्टी बहुत खुश हो जाती है और पौधा भी खुश होगा, क्योंकि पौधा उसी मिट्टी में तो लगा है जिसके अंदर बहुत सारे बैक्टीरियाज मौजूद हैं। मिट्टी नर्म है, मिट्टी के अंदर खाद के सारे एलिमेंट्स मौजूद हैं, तो पौधा तो ऑटोमेटिकली खुश होगा और नई नई टहनियाँ भी उसकी निकलने लगेंगी।
ये ब्रांच आप देख सकते हैं, ये पिछले दिनों में ही निकली है और कितनी ग्रीन है। इवन के ठंड का महीना शुरू हो चुका है और ये स्क्लेरोकिटन का पौधा है, फूल वाला पौधा है, लेकिन अब इसकी ग्रोथ रुक रही है। सर्दी के दिन में इसके पत्ते पीले होकर गिर जाते हैं, सिर्फ टहनियाँ बाकी बचती हैं। आप देख सकते हैं ऊपर वाले पत्ते और नीचे वाले पत्ते, क्योंकि सबसे ज़्यादा खाद का असर नीचे वाली टहनी पर ही होता है, क्योंकि जड़ से जब खाद जाती है तो जो करीब में पत्ता होगा, जो करीब में पत्ते होंगे, टहनियाँ होंगी, सबसे ज़्यादा खाद का असर उन्हीं के ऊपर होगा। तो आप देख सकते हैं 7 दिन हो गए हैं या 6 दिन हुए होंगे। इस कच्ची लस्सी के इस्तेमाल की वजह से आप देख सकते हैं पत्ता भी ग्रीन होना शुरू हो चुका है और नई ग्रोथ भी इसकी बढ़ रही है। तो आप भी पौधे में वेस्ट डालना चाहें तो डाल सकते हैं, ये नहीं कि स्पेशल आप दूध का ही इस्तेमाल करें। अब मैं चलता हूँ, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।